दोस्तों, बिहार पुलिस 2020 की नई वैकेंसी आ गई है। जैसा कि आप लोगों को पहले ही अपडेट दिए थे कि नवंबर 2020 में बिहार पुलिस 2020 की नई वैकेंसी आ जाएगी, तो आ गया है आज की डेट में 11 नवंबर 2020 को विज्ञापन प्रकाशित हो गया है। फॉर्म भरने का जो लास्ट डेट है 14 दिसंबर 2020 तक। तो चलिए इस वीडियो में आप लोग को पूरी जानकारी बताएंगे, syllabus क्या है, सिलेक्शन किस प्रकार से होगा, एज कब से काउंट किया जाएगा, क्वालिफिकेशन डिटेल्स, पूरी जानकारी आप लोगों को एक एक करके पूरे डिटेल्स में मिलेगा। इसका जो एग्जाम लिया जाएगा, एग्जाम डेट भी पहले ही आप लोगों को बताए थे कि 21 मार्च 2021 को इसका एग्जाम लिया जाएगा। 21 मार्च 2021 को दो पाली में, इसके बाद अगला रविवार को दो पाली में, टोटल चार पाली में एग्जाम लिया जाएगा। 15 लाख के अप्रॉक्स इसमें टोटल फॉर्म फिलअप होगा। चलिए विज्ञापन की पूरी शर्तें को एक एक करके डिटेल्स में देख लेते हैं। विज्ञापन संख्या जीरो पाँच दो हज़ार बीस के अंतर्गत यह वैकेंसी आई है। तो सबसे पहले यहाँ पर देख लीजिए, फॉर्म भरने का जो लास्ट डेट है 14 दिसंबर 2020 तक। इसमें जो आपको वेतन मिलेगा लेवल 3 के अंतर्गत सैलरी आपको दी जाएगी, सत्ताईस से अट्ठाईस हज़ार के बीच में आपको शुरू में सैलरी मिलेगी। टोटल इसमें जो रिक्तियाँ है चौरासी सौ पंद्रह इस बार है। विज्ञापन संख्या जीरो पाँच दो हज़ार बीस के अंतर्गत वैकेंसी आई है। 13 नवंबर 2020 से आप फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। एक महीने का डेट दिया गया है 14 दिसंबर 2020 तक। अब चलिए आगे की प्रक्रिया देख लीजिए। सी एस बी सी का ऑफिशियल वेबसाइट से ही आपको पूरी जानकारी मिलेगा। यहाँ पर दिया हुआ है कि एडमिट कार्ड जो भी हो गया, विज्ञापन प्रकाशित, जो भी नोटिस है सी एस बी सी का ऑफिशियल वेबसाइट पर दिया जाएगा। फॉर्म भरते समय आपको वरीयता सेलेक्ट करना है कि आप कौन सा लेना चाहते हैं, जिला पुलिस, रेल पुलिस, बिहार सैन्य पुलिस, ये फिलअप करना पड़ता है। जब आपका सिलेक्शन होगा तो जिस अनुसार आपका मार्क्स रहेगा उस अनुसार आपको पोस्ट दिया जाएगा। इसके बाद है syllabus के बारे में, तो 2019 का जो syllabus है उसी अकॉर्डिंग इस बार भी एग्जाम लिया जाएगा। टेन प्लस टू syllabus है, टोटल 100 क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाएगा। एग्जाम में निगेटिव मार्किंग नहीं है। इसके बाद है 30% आपको कम से कम अंक लाना ही पड़ेगा, यानी 100 में से आपको 30 क्वेश्चन कम से कम सही होना ही चाहिए। लेकिन 30 क्वेश्चन पे सिलेक्शन नहीं होता है, ज़्यादा क्वेश्चन पर होता है, लेकिन वैकेंसी खाली रह जाएगा, लेकिन 30 क्वेश्चन से कम पर आपका सिलेक्शन नहीं होगा, ये कंडीशन है। इसके बाद है लिखित परीक्षा का आधार मेधा सूची का आधार नहीं होगा, यानी मेरिट लिस्ट जो है लिखित परीक्षा में मार्क्स के अनुसार नहीं बनेगा, फिजिकल टेस्ट में मार्क्स के अनुसार बनेगा। टोटल 100 अंक का फिजिकल होता है, जिसमें 50 अंक दौड़ के लिए, 25 अंक गोला फेंक के लिए, 25 अंक ऊंची कूद के लिए मिलता है। लिखित परीक्षा में मार्क्स के अनुसार वैकेंसी का 5 गुना अभ्यर्थी को फिजिकल टेस्ट के लिए शॉर्ट लिस्टेड किया जाता है। इसके बारे में यहाँ पर दिया हुआ है। अब चलिए यहाँ से देख लीजिए आप शैक्षणिक योग्यता के बारे में। अगर आप किसी भी बोर्ड से 12वीं पास है, चाहे रेगुलर मोड में हो या डिस्टेंस मोड में हो, बिहार संस्कृत शिक्षा बोर्ड से या मौलवी यानी उर्दू का भी अगर आपके पास डिग्री है तो भी आप फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। C B S E board, Bihar board, अगर आप दूसरे स्टेट से हैं तो भी फॉर्म को भर सकते हैं। लेकिन उसके लिए कंडीशन है, 1 अगस्त 2020 तक 12वीं पास होना चाहिए, यानी 1 अगस्त 2020 तक आपका 12वीं का रिजल्ट आ जाना चाहिए, तभी आप फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। इसके बाद अगर आपका रिजल्ट आया है तो फॉर्म भरिएगा, तो लास्ट में जब आपका सिलेक्शन होगा उस समय आपकी उम्मीदवारी रद्द कर दी जाएगी। तो शैक्षणिक योग्यता यहाँ से क्लियर हो गया, 1 अगस्त 2020 तक किसी भी बोर्ड से 12वीं पास होना चाहिए।
इसके बाद है उम्र। तो उम्र जो काउंट किया जा रहा है एक अगस्त 2020 से एक अगस्त 2020 तक न्यूनतम उम्र अगर 18 वर्ष है और एक अगस्त 2020 तक, यानी इस बार 2020 में अगर आप बारहवीं पास है तो इस फॉर्म को आप भर सकते हैं। यहाँ पर न्यूनतम और अधिकतम उम्र का कंडीशन देख लीजिए। जनरल कैटेगरी में पुरुष या महिला दोनों के लिए अधिकतम उम्र का कंडीशन है 25 वर्ष, न्यूनतम उम्र सभी के लिए 18 वर्ष ही है। इसके बाद हो गया पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग, बीसी कैटेगरी एवं ईबीसी कैटेगरी के लिए अधिकतम उम्र का कंडीशन है 27 वर्ष, यह पुरुषों के लिए, महिलाओं के लिए एक वर्ष अधिक दिया गया है। पिछड़ा वर्ग एवं अत्यंत पिछड़ा वर्ग बीसी ईबीसी कैटेगरी के लिए 28 वर्ष है। एक चीज़ यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, सबसे अधिक जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में रिजेक्ट किया जाता है कैटेगरी के कारण से। अब आपको अगर कंफर्म कैटेगरी नहीं पता है तो पता करके आप फिलअप कीजिए। अगर आप बीसी कैटेगरी से आते हैं तो बीसी फिलअप कीजिएगा, ईबीसी से आते हैं तो ईबीसी फिलअप कीजिएगा। अगर जाति यहाँ पर कैटेगरी अगर गलत फिलअप कर देते हैं तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन रिजेक्ट कर दिया जाता है, सिर्फ इसी के कारण से रिजेक्ट किया जाता है। अगर नाम में किसी प्रकार का मिस्टेक होता है तो चल जाता है, लेकिन कैटेगरी में अगर मिस्टेक रहेगा तो सीधे आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में रिजेक्ट कर दिया जाएगा। इसलिए कैटेगरी को कंफर्म होकर आप फिलअप कीजिएगा। इसके बाद यहाँ पर एस सी एस टी का देख लीजिए। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पुरुष एवं महिलाओं दोनों के लिए अधिकतम उम्र का कंडीशन है तीस वर्ष। इसके बाद है यहाँ पर गृह रक्षक के लिए, तो अगर आप होमगार्ड है तो पाँच वर्ष का आपको उम्र में छूट मिलेगा। ई डब्ल्यू एस अगर आप आते हैं तो ई डब्ल्यू एस को उम्र में कोई भी छूट नहीं दिया गया, तो जनरल कैटेगरी के अनुसार ही अधिकतम आपको पच्चीस वर्ष का उम्र होना चाहिए। अब यहाँ पर देखिए शारीरिक मापदंड। शारीरिक मापदंड में सबसे पहले हाइट, तो हाइट जो होना चाहिए जनरल कैटेगरी एवं पिछड़ा वर्ग के पुरुषों के लिए, यानी जनरल हो गया, और बीसी कैटेगरी के लिए एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर है, ईबीसी कैटेगरी में पुरुष के लिए एक सौ साठ सेंटीमीटर है, एससी एसटी में पुरुषों के लिए 160 सेंटीमीटर, अनुसूचित जाति जनजाति के पुरुषों के लिए 160 सेंटीमीटर, भारतीय मूल के गोरखा पुरुषों के लिए यहाँ पर दिया हुआ 160 सेंटीमीटर, और सभी वर्गों की महिलाओं के लिए जनरल हो गया, बीसी, ईबीसी, एससी, एसटी सभी कैटेगरी में 155 सेंटीमीटर होना चाहिए। हाइट एक बार फिर से आप देख लीजिए। अगर आप ईबीसी कैटेगरी से आते हैं, एससी एसटी से आते हैं तो 160 सेंटीमीटर होना चाहिए। जनरल कैटेगरी एवं बीसी कैटेगरी पिछड़ा वर्ग के लिए एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर और सभी वर्गों की महिलाओं के लिए 155 सेंटीमीटर हाइट होना चाहिए। सीना यह सिर्फ पुरुषों के लिए है, बिना फुलाए इक्यासी सेंटीमीटर होना चाहिए, फुलाकर पाँच सेंटीमीटर छियासी सेंटीमीटर होना चाहिए। इसी तरह है ईबीसी का इक्यासी होना चाहिए, फुलाकर छियासी। इसके बाद एस सी एस टी का तो उनासी से पचासी के बीच होना चाहिए। उनासी सेंटीमीटर न्यूनतम होना चाहिए, फुलाकर पाँच सेंटीमीटर यानी चौरासी सेंटीमीटर तक होना चाहिए। महिलाओं के लिए यह काउंट नहीं लिया जाता है। इसके बाद है सभी वर्गों की महिलाओं के लिए, महिलाओं के लिए जो है यहाँ पर वजन का कंडीशन दे दिया गया, अड़तालीस किलोग्राम कम से कम वजन होना चाहिए। यह जो टेस्ट किया जाता है फिजिकल के समय, फिजिकल के समय हाइट मापा जाएगा और वजन भी मापा जाएगा, तो अड़तालीस किलोग्राम कम से कम महिलाओं का हाइट यहाँ पर वजन होना चाहिए। पुरुषों के लिए नहीं है वजन का कंडीशन।
अब चलिए यहाँ से सिलेक्शन का प्रोसेस आ जाता है। नियुक्ति की प्रक्रिया, तो नियुक्ति की प्रक्रिया दो चरणों में। प्रथम चरण है लिखित परीक्षा। लिखित परीक्षा में मार्क्स के अनुसार वैकेंसी का पाँच गुना, तो चौरासी सौ वैकेंसी है तो इसका पाँच गुना हो गया पैंतालीस हज़ार के अप्रॉक्स। इसमें जो है चौवालीस से पैंतालीस हज़ार के अप्रॉक्स कैंडिडेट का फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा। इसके बाद आपका लिखित परीक्षा का मार्क्स कहीं भी जोड़ा नहीं जाएगा। जो भी पैंतालीस हज़ार कैंडिडेट पास होंगे उसका फिजिकल होगा। फिजिकल में मार्क्स के अनुसार मेरिट लिस्ट तैयार किया जाएगा। अब लिखित परीक्षा के बारे में समझ लीजिए। लिखित परीक्षा में टोटल 100 क्वेश्चन पूछा जाएगा, प्रत्येक क्वेश्चन रहेगा एक अंक का, यानी टोटल 100 अंकों की परीक्षा होगी। इसके लिए आपको जो समय दिया जाएगा दो घंटे का। क्वेश्चन का लेवल बारहवीं लेवल का रहेगा, 2019 के अकॉर्डिंग ही। 12 जनवरी 2020 एवं 8 मार्च 2020 का क्वेश्चन का वीडियो कुछ देर में आप लोगों को मिलेगा, तो उसको देख लीजिएगा। उसी के अकॉर्डिंग इसमें क्वेश्चन पूछा जाएगा। एग्जाम जो लिया जाता है ऑफलाइन ओ एम आर सीट पर ऑब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन पूछा जाएगा, चार विकल्प दिया हुआ रहेगा। यहाँ से क्लियर हो गया होगा। इसके बाद है यहाँ पर ओ एम आर सीट के बारे में रोल नंबर हो गया, क्वेश्चन बुकलेट, सिग्नेचर सही तरीके से आपको करना है। पाठ्यक्रम के लिए विज्ञापन संख्या जीरो वन दो हज़ार उन्नीस यानी दो हज़ार उन्नीस का syllabus देख सकते हैं। सेम वही syllabus है, syllabus में किसी भी प्रकार का बदलाव नहीं किया गया। तीस प्रतिशत कम से कम मार्क्स लाना आपको जरूरी है। तो होमगार्ड कैंडिडेट इस बार केस किया है तो इसी कारण से कि होमगार्ड बहुत सारे कैंडिडेट का रिजल्ट इसमें नहीं हुआ है, तो एक सौ से तीस क्वेश्चन सही नहीं हुआ था, इस कारण से रिजल्ट नहीं दिया गया है। तो कुछ कैंडिडेट केस किए हुए हैं इसी के कंडीशन में। तो कम से कम आपको तीस प्रतिशत मार्क्स चाहिए, यानी एक सौ से तीस क्वेश्चन सही होना ही चाहिए, तभी आपका रिजल्ट दिया जाएगा, चाहे वैकेंसी खाली रह जाए। तो विज्ञापन में एक और कंडीशन है कि अगर होमगार्ड का सीट खाली रह जाता है तो उस कंडीशन में जो जनरल कैंडिडेट है, जो होमगार्ड नहीं है, उसका सिलेक्शन होता है। तो इस बार ग्यारह सौ कैंडिडेट का ही रिजल्ट दिया गया था होमगार्ड से, बाकी सीट पर जो है जनरल कैंडिडेट का रिजल्ट दिया गया है। अब चलिए यहाँ पर फिजिकल टेस्ट के बारे में समझ लीजिए। द्वितीय चरण लिखित परीक्षा पास कर जाते हैं तो इसके बाद फिजिकल टेस्ट होगा, जिसमें दौड़ है, दौड़ के लिए पचास अंक मिलेगा। यहाँ पर कंडीशन दिया हुआ, इस कंडीशन में आपको दौड़ना है। पाँच मिनट से कम है पचास अंक, पाँच मिनट से लेकर पाँच मिनट बीस सेकंड तक दौड़ने पर चालीस अंक, पाँच मिनट बीस सेकंड से पाँच मिनट चालीस सेकंड तक दौड़ने पर तीस अंक। जितना तेज दौड़िएगा उस अकॉर्डिंग आपको मार्क मिलेगा। छः मिनट से अधिक समय नहीं लेना है। वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर यानी वन मील सोलह सौ मीटर का है, छः मिनट आपको अधिकतम समय लेना है। छः मिनट से अगर आप अधिक समय लेते हैं तो आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। इसके बाद यहाँ पर महिलाओं के लिए है, तो महिलाओं के लिए एक किलोमीटर यानी एक हज़ार मीटर पाँच मिनट में दौड़ना है। चार मिनट से कम समय में दौड़ लेते हैं तो पचास अंक। पूरा देख लीजिए यहाँ से चार्ट। गोला फेंक एवं ऊंची कूद में तीन चांस मिलता है। दौड़ में आपको कोई भी चांस नहीं दिया जाएगा। गोला फेंक के लिए है पच्चीस अंक, तो सभी कोटि के पुरुषों के लिए सोलह पाउंड का गोला न्यूनतम सोलह फीट आपको फेंकना है।
यहाँ पर कंडीशन दिया हुआ है, अगर आप 20 फीट से ज़्यादा फेंक लेते हैं तो 25 अंक आपको मिलेगा। महिलाओं के लिए अलग है, यहाँ पर 12 पाउंड का गोला न्यूनतम 12 फीट आपको फेंकना है। 16 फीट से ज़्यादा फेंकने पर महिलाओं को 25 अंक मिलेगा। इसके बाद है ऊंची कूद, तो सभी कोटि के पुरुषों के लिए न्यूनतम ऊंचाई जो यहाँ पर होना चाहिए चार फीट आपको कूदना पड़ेगा। हाई जंप, लॉन्ग जंप इसमें नहीं है। पाँच फीट से अगर आप ज़्यादा कूद लेते हैं यहाँ पर पाँच फीट तक तो पच्चीस अंक आपको मिल जाएगा। इसके बाद है सभी कोटि की महिलाओं के लिए, महिलाओं के लिए जो न्यूनतम यहाँ पर ऊंची कूद होना चाहिए तीन फीट होना चाहिए और चार फीट अगर आप कूद लेते हैं तो पच्चीस अंक आपको मिलेगा। इसके बाद यहाँ पर दिया हुआ देख लीजिए, मात्र गोला फेंक एवं ऊंची कूद में अधिकतम तीन मौका दिया जाएगा। दौड़ में कोई भी चांस नहीं मिलता, सिर्फ एक बार आपको दौड़ना है। अगर आप उस समय में दौड़ लेते हैं जो यहाँ पर कंडीशन दिया हुआ है तो पास कर जाइएगा। फिर अगला चरण दौड़ गोला फेंक, गोला फेंक और ऊंची कूद होगा। लेकिन अगर आप गोला फेंक में एक बार में अगर आप नहीं सही तरीके से फेंक पाते हैं तो दूसरा चांस यहाँ पर दिया जाएगा। मेधा सूची जो है लिखित परीक्षा के मार्क्स के अनुसार नहीं बनेगा। दौड़ गोला फेंक ऊंची कूद, दौड़ पचास अंक निर्धारित है, जितना तेज दौड़िएगा उस अकॉर्डिंग आपको मार्क मिलेगा। इसके बाद गोला फेंक में पच्चीस अंक है और पच्चीस अंक जो है ऊंची कूद में है, इसमें लॉन्ग जंप नहीं है। टोटल एक सौ अंक हुआ। अब इस एक सौ अंक में जिस अनुसार आपका मार्क्स आता है उस अनुसार आपका मेरिट लिस्ट तैयार किया जाएगा। अब चलिए यहाँ पर रिक्ति देख लीजिए। टोटल जो वैकेंसी इस बार चौरासी सौ पंद्रह है, जनरल कैटेगरी में है चौंतीस सौ उनासी, ई डब्ल्यू एस में आठ सौ बयालीस, अनुसूचित जाति में है तेरह सौ सात, अनुसूचित जनजाति में है बिरासी, अत्यंत पिछड़ा वर्ग में है चौदह सौ सत्तर, पिछड़ा वर्ग में है नौ सौ अस्सी, पिछड़े वर्ग की महिलाओं के लिए दो सौ पैंतालीस। चौरासी सौ पंद्रह इसमें पैंतीस प्रतिशत जो है सभी कैटेगरी में महिलाओं के लिए भी सीट रिजर्व है। इसके बाद है आरक्षण का, तो जिस अकॉर्डिंग आरक्षण का लाभ मिलता है इसमें भी आपको दिया जाएगा। महिलाओं के लिए यहाँ पर दिया हुआ है, देख लीजिए पैंतीस प्रतिशत का आरक्षण दिया जाएगा इसमें। अब चलिए आगे का देख लीजिए कंडीशन। कट ऑफ तिथि जो है एक अगस्त 2020 से काउंट किया जाएगा, यानी शैक्षणिक योग्यता हो गया, एज हो गया, जो भी डिटेल्स यहाँ पर है एक अगस्त 2020 से काउंट किया जाएगा। फिजिकल पास करने के बाद इसके बाद इसमें चिकित्सीय परीक्षण यानी मेडिकल भी होता है, मेडिकल भी आपको पास करना पड़ेगा। ऑनलाइन आवेदन का प्रक्रिया यहाँ से शुरू होता है, तो तेरह नवंबर 2020 से आप फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। क्वालिफिकेशन डिटेल्स एज के बारे में जानना चाहते हैं तो इससे पहले देख लीजिए, पूरे डिटेल्स में बताए हैं। आवेदन का जो चार्ज है चार सौ पचास रुपये है। अगर आप S C S T category से आते हैं तो एक सौ बारह रुपये। बाकी सभी कैटेगरी के लिए जनरल हो गया, B C, E B C, E W S category के लिए चार सौ पचास रुपये का आपको पेमेंट करना पड़ेगा। इसके बाद है यहाँ पर फॉर्म भरते समय किसी भी प्रकार को आपको झूठी या गलत जानकारी नहीं देना है, नहीं तो आपका आवेदन पत्र रद्द कर दिया जाएगा। पंजीकरण के लिए देख समझ लीजिए आप, सबसे पहले आपको सी एस बी सी का ऑफिशियल वेबसाइट पर आना है, लिंक आपको मिलेगा ऑनलाइन अप्लाई का, उस पर क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद रजिस्ट्रेशन करना है। रजिस्ट्रेशन करते समय आपको पेमेंट भी करना पड़ेगा। रजिस्ट्रेशन के समय बेसिक डिटेल्स जैसे मोबाइल नंबर हो गया, ईमेल आईडी, आपको अपना नाम, date of birth fill up करना पड़ेगा। सभी जानकारी आप सही तरीके से फिलअप कीजिएगा, गलत नहीं फिलअप कीजिएगा और सावधानीपूर्वक फिलअप कीजिएगा। इसके बाद आपको पेमेंट करना पड़ेगा, चार सौ पचास रुपये का पेमेंट कीजिएगा, पेमेंट कट होगा। इसके बाद आपके मोबाइल पर रजिस्ट्रेशन नंबर प्राप्त होगा।
इसके बाद रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। इसके बाद दूसरा चरण जो इसमें है, रजिस्ट्रेशन होने के बाद फिर से आपको फॉर्म फिलअप करना पड़ेगा। फॉर्म फिलअप करने के समय आपको पोस्ट सिलेक्ट करना पड़ेगा कि आप कौन सा पोस्ट पहले रखना चाहते हैं, जिला पुलिस या रेल पुलिस, बीएमपी, इस तरह से रहता है, तो आपको सिलेक्ट करना है। इसके बाद क्वालिफिकेशन डिटेल्स हो गया, टेंथ बारहवीं का डिटेल्स देना पड़ेगा, आप कब तक कब पास हुए हैं, कितना मार्क्स आया, ये सभी बेसिक डिटेल्स। एड्रेस फिलअप करना पड़ेगा, तो एड्रेस भी सही तरीके से फिलअप कीजिएगा, गांव का नाम, इसके बाद पोस्ट ऑफिस, जिला, ये सभी। क्वालिफिकेशन डिटेल्स फिलअप करने के बाद फोटो सिग्नेचर आपको सही तरीके से फिलअप करना पड़ेगा, फोटो सिग्नेचर सही तरीके से अपलोड करना है। इसके बाद फाइनल सबमिट करना है। फाइनल सबमिट करने के बाद फॉर्म का प्रिंट ले लीजिएगा, भविष्य के लिए काम आएगा। जब फिजिकल देने जाइएगा तो उस समय मांग दिया जाता है कि आवेदन का रिसीप्ट दीजिए। मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी सही तरीके से फिलअप कीजिएगा, मोबाइल नंबर पर ही आपको रजिस्ट्रेशन नंबर दिया जाएगा। अब चलिए यहाँ पर दिया हुआ है एक अभ्यर्थी को सिर्फ एक ही आवेदन करना। अगर आप एक से अधिक आवेदन करते हैं तो आपका फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा। फर्जी तरीके से आपको फॉर्म फिलअप नहीं करना है गलत नाम के आधार पर। अगर फॉर्म में किसी भी प्रकार का मिस्टेक हो जाता है तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, जो पुराना फॉर्म रहता है रजिस्ट्रेशन उसको कैंसिल करना पड़ेगा, फिर से दोबारा से आपको पेमेंट करके रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। तो फॉर्म कैसे फिलअप करना उसका एक अलग से वीडियो आएगा, उसको देख लीजिएगा, कोई भी गलती नहीं कीजिएगा। फोटो बिल्कुल आप नया खिंचा लीजिएगा, पंद्रह से पच्चीस के बी के बीच में आपको फ़ोटो अपलोड करना है, रंगीन फ़ोटो अपलोड करना है। बैकग्राउंड जो होना चाहिए फ़ोटो का वाइट सफ़ेद होना चाहिए। हस्ताक्षर जो करना है काली या नीली स्याही में, यानी वह बेस्ट रहेगा कि वाइट पेपर पर आप ब्लैक इंक से सिग्नेचर कीजिएगा। यहाँ पर नीली स्याही यानी ब्लू भी दिया हुआ है, तो वाइट पेपर पर ब्लू पेन से भी कर सकते हैं, लेकिन बेस्ट रहेगा ब्लैक पेन से कीजिएगा। पंद्रह से पच्चीस के बी में के बीच में आपको हिंदी एवं अंग्रेजी दोनों में आपको सिग्नेचर अपलोड करना पड़ेगा। इसके बाद यहाँ पर दिया हुआ है ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने की अंतिम तिथि जो है चौदह दिसंबर 2020 तक है। इससे पहले ये फॉर्म फिलअप कर लीजिएगा, क्योंकि लास्ट समय में वेबसाइट सही तरीके से काम नहीं करते, इसमें बहुत ज़्यादा फॉर्म फिलअप होगा, पंद्रह लाख के अप्रॉक्स फिलअप होगा, इस कारण से सही तरीके से काम नहीं करता है। तो बेस्ट रहेगा कि एक सप्ताह में आप फॉर्म फिलअप कर लीजिएगा। तो जो भी यहाँ पर मूल जानकारी थी आप लोगों को बता दी है, फिर भी कोई डाउट रहता है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। एक अगस्त 2020 तक अगर आप बारहवीं पास है और एक अगस्त 2020 तक अगर आपका एज न्यूनतम 18 वर्ष हो गया है तो इस फॉर्म को आप फिलअप कर सकते हैं। वीडियो को पीछे करके देख लीजिएगा अगर और आप कोई भी जानकारी जानना चाहते हैं तो पूरी जानकारी इस वीडियो में आप लोगों को बता दी है। इसका जो एग्जाम लिया जाएगा 21 मार्च 2021 को, एग्जाम डेट भी पहले से फिक्स है, तो अच्छे तरीके से तैयारी में लग जाइए। अगर आप बिहार पुलिस 2020 वैकेंसी का तैयारी करना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए। हम आप लोगों को बिहार पुलिस 2020 नई वैकेंसी का तैयारी भी करवाएंगे।